हेलो दोस्तों, shubham choudhary की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ठंडों में जो कार की विंडशील्ड पर फॉग जम जाती है उसे हम किस तरह से रिमूव कर सकते हैं, वो भी बिना एसी चलाए। होता क्या है कि सर्दियों का मौसम है और हमारे फ्रंट शीशे पर काफ़ी फॉग जम जाती है। उसके लिए कभी-कभी क्या करते हैं, हम बार-बार एसी का कंप्रेसर ऑन करते हैं और रिमूव फॉग को रिमूव करते हैं। उससे क्या है कि हमें ड्राइविंग करने में भी मुसीबत होती है। फर्स्टली हमें करना कुछ नहीं होता है, हमारा जो कार का टेम्परेचर होता है उसे हम फुल पर ले लेंगे। फुल जिस तरह आप देखो मैंने फुल पर ये ले रखा है और मैं ड्राइविंग भी कर रहा हूँ इस समय। सेकंड, हमने अपने कार का ब्लोअर जो सेकंड नंबर पर ले लिया है और हमने कार की जो बाहर की हवा है वो हम कार के अंदर ले रहे हैं। देखें तो आप, सेकंड जो हमारी कार की एयर की जो हम सेटिंग करते हैं कि हमें किस तरफ रखनी है, उसे चाहें तो आप फुल शीशे पर ले लें या चाहे अपने पैरों और शीशे दोनों पर ले सकते हैं। मैं इस समय पैरों और शीशे पर ले लिए ताकि मेरे पैर भी थोड़े से गर्म रहें। आप देखें तो मेरे कार के शीशे पर इस समय बिल्कुल भी फॉग जमा नहीं है और मैं इस समय ट्रैवल भी कर रहा हूँ। दोस्तों, मैं आपको एक बात और बता रहा हूँ कि कार का लगातार ब्लोअर चलाने से कार के अंदर घुटन होने लगती है, जो मैंने भी कई बार फील की है। इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली कार के फ्रंट शीशे थोड़े से नीचे कर लेनी है, मात्र एक उंगुर। इससे क्या है, कार के अंदर जो बाहर की फ्रेश एयर आएगी और अंदर कार के कोई ऑक्सीजन की भी कमी नहीं होगी, इससे हमें घुटन फील भी नहीं होगी। आप देखें तो इस समय मैं नाइट में चल रहा हूँ और मैं थोड़े से शीशे नीचे कर रखे हैं ताकि मुझे ना ही ठंड लगे और ना ही मेरे शीशों पर फॉग जमे। इस समय आप देखें तो कार के अंदर और ना ही बाहर कहीं भी फॉग जमा हुआ नहीं है, कोई भी भाप नहीं है जमी हुई, जबकि मेरी कार का शीशा आगे से चटका हुआ भी है और मैंने कार अपनी फॉग में ही काफ़ी चलाई है। मैं आज कार को छत्तीस दशमलव नौ किलोमीटर चलाकर आ रहा हूँ और कोहरा इतना ज़्यादा है कि आपको विश्वास नहीं होगा कि इस समय मैं अपने घर आ चुका हूँ और मेरे घर में भी कोहरा जमा हुआ है, चारों तरफ बेहिसाब कोहरा है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों एक लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।